हुआ है कि तो दोस्तो जो सेक्स डिटर्मिनेशन होता है उसकी जो हिस्ट्री होती है short history मैंने दिया हुआ हूँ और इस हिस्ट्री में से कोश्चन आता है JRF में कि सेक्स कोमोजूम की फिर्स्ट डिस्कूवरी किस नहीं की थी तो हम एक-एक करके देखते हैं स्टेप बाइश्ट सिक्वेंस है सबसे पहले हेंकिंग नामक साइन्टिस्त है हेंकिंग ने क्या किया था कि 1891 में 1891 में उन्होंने म इंसेक्ट में देखा था कि में इन्होंने sex determination की कोशिश की थी लेकिन उन्होंने clear cut बता नहीं पाया था कि male क्यों हो रहा है या female क्यों हो रहा है यह इनका एक अजबसन्स था दूसरा चीज़ है एमसी कलंग जो थे वो 902 में ग्रास होपर में देखे थे तो ये question जो है जियारप में आया भी था कि जो सबसे पहले sex chromosome किसमें खोजा गया था तो वो answer आएगा आपका ग्रास होपर लोग इस पे confuse होकर के डॉर्सो फिला पर ठीक मार दें लेकिन इग्रास होपर answer आएगा next है Wilson ने जो था एक्स क्रोमोजूम की discovery की थी 1905 में और Wilson ने ही इनके involvement को बताया था कि कि इसका involvement कैसे होता है एक्स क्रोमोजूम का यह इन्होंने discover किया था 1905 में और Stephen नामक scientist थे छे वो जो है वाई क्रोमोजूम की खोज किया थे दॉर्सो फिला में और 1908 में इन्होंने किया था तो एक sequence by sequence जो था चलता गया discovery उसके बाद में जो concept आया कि sex determination करते कैसे हैं डॉर तो दोस्तों जो sex character होते हैं ना जो sex character हमने अभी जो पढ़ा primary or secondary sex character यह जो character है यह control कौन करता है या control कैसे होते हैं ना sex character तो हमने study करने के बाद पता चला कि जो character होते हो उसको एक तो पहला तो है आपका chromosome आपका control करेगा chromosome या gene करेगा और दूसरा चीज आपका आता है उसको तो या तो फिर environment जो है also player role करेगा important जो sex character में तो environment और chromosome या फिर chromosome या gene कहलो आप ये दोनों जो है sex determination या sex character show करने में अपना important role अधा करते हैं तो हम देखेंगे कि जो sex character में है इन्वार्मेंटल वेरियेशन से कैसे आप male और female को पता करेंगे या फिर chromosomal variation से आप कैसे उसको पता करेंगे तो यह हम देखेंगे next दोस्तों आप हम देखेंगे कि mechanism of sex determination तो sex determination का mechanism क्या क्या होता है सबसे पहले होता है mechanism में environmental environmental sex determination जिसको कहते हैं और दूसरा होता है chromosomal sex determination next आपका आता है genic balance theory ठीक है तो यह तीन तरह के main होते हैं पहला तो आपका environmental sex determination दूसरा आता है chromosomal sex determination तीसरा आता है आपका genic balance sex determination अब हम देखेंगे कि environmental sex determination में क्या होता है और chromosomal sex determination में क्या होता है then genic balance में क्या होता है ठीक है तो सबसे पहले हम discuss करेंगे environmental sex determination का तो environmental sex determination में example है आपका bonalia यह bonalia नामक एक microorganism है इस पर हम कैसे sex determination कहते हैं यह आपको बताते हैं तो जो bonalia होता है bonalia में हमने environmental sex character कैसे determine किया एक होता है आपका undifferentiated larvae होता है जो undifferentiated larvae होता है वो free living अगर रहेगा मतलब वो free रहेगा अटेज नहीं रहेगा किसी से तो वहाँ पर आपका develop होगा female ठीक है उसके बाद जो है अगर यह प्रोबसिक्स नामा के female character होता है उस पर अगर यह attached होगा तो उस पर यह क्या बनाएगा male बनाएगा ठीक है तो प्रोबसिक्स से attached हुआ तो male और free living रहा तो female तो यह मैं यह ब देखेंगे कि दूसरे type से हम कैसे environment से sex determine करते हैं तो यह तो एक simple example था किसका bonelia का bonelia का यह simple example था अब next देखते है तो दोस्तों यह दूसरे तरीका क्या environmental या फिर physical sex determination कह सकते हो आप यह दूसरे तरीके कहा है जिसको हमने divide किया है एक size के एक size के according इसको हमने depend वो किया है sex को determine किया है सबसे पहले जो यह जो लार्वा produce करेगा या फिर एक जो produce करेगा अगर वो large होगा मतलब जो एक जो है जो female produce करेगा वो अगर large egg है तो वहाँ पर female character show होगा और अगर वो small है ठीक है small egg है तो क्या show करेगा male character show करेगा किस case में डिनोफिलर्स के case में जिसको हम also sea warm भी करते हैं ठीक है तो यह है एक size जो है इस पर sex determination जो है इसी तरह से करते हैं अब next देखेंगे हम जिसको हम determine करते हैं incubation temperature से ठीक है incubation temperature से हम sex determination कैसे करते हैं कि जब incubation temperature होता है 30 से 32 degree Celsius जब जाता है तो generally इस पर क्या produce होता है यहाँ पर produce होगा आपका female ठीक है अगर temperature आपका incubation temperature 32 है और अगर यहीं आपका 23 to 24 degree Celsius है तो यह आपका इस पर इलेटिवली क्या प्रोड्यूस करेगा male character प्रोड्यूस करेगा ठीक है तो हम देख सकते हैं कि बहुत सारे तरीके से हम sex को determine करते हैं temperature के अधार पर एक साइज के अधार पर या फिर प्रोबसिक्स के अधार पर या फिर जो सी वार्म होते हैं जो आपके जो समुद् इबनीजम होते हैं उनको हम different different types है हम उसको क्या करते हैं determine करते हैं तो यह तब simple example incubation temperature का अगर 30 तो 32 होगा तो female और 23 to 24 अगर degree Celsius होगा तो male आपका produce होगा next हम देखेंगे यह हम चोथे तरह के sex determination बताएंगे आपको fourth जो sex determination है वो होता है ratio of x and a example dorsophila ठीक है x and a x chromosome और a यह दोनों पर depend होता है dorsophila के example है सबसे पहले हम देखते हैं कि x a का ratio अगर मान के चलो 5 है तो यहाँ पर आपका आएगा female ठीक है अगर 5 है तो female आएगा और अगर x और a का ratio 1 है तो यहाँ पर character produce होगा male ठीक है उसके बाद जो x and a का ratio है वो minus 1 से लेकर 0.5 तक के रहेगा तो यह होगा gyinedomorphs अब important concept आता है कि what is the gyinedomorphs तो gyinedomorphs होता यह है कि जब character जो है female है मतलब उसका character female है लेकिन जो half character है वो male जैसा show कर रहा है ठीक है अब वो चाहे character अपका quantity हो या qualitative character हो दोनों half-off रहेंगे तो उसको हम क्या करते है गैनेडomorphs इसका example हम किसी butterfly पर दे सकते हैं कि एक part का जो wing होता है एक wing जो होता है अलग type का color produce करता है और दूसरा wing है वो अलग type का color produce करता है उसको हम क्या करते है गैनेडomorphs करते हैं ठीक है झाल झाल झालो झाल